नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है drishti IAS चैनल की इस नए वीडियो में। ये हमारा एमसीक्यू प्रैक्टिस सीरीज़ का प्रोग्राम है जहां पर हम बेसिकली सवालों के ज़रिए किसी कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये पूरी जो सीरीज़ है आपके लिए ज़ाहिर तौर पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, ताकि अगर आपके प्रश्न पत्र में इसको लेकर के कोई भी सवाल आता है, किसी कॉन्सेप्ट को लेकर के कोई सवाल आता है, तो वो सवाल आप आसानी से सॉल्व कर सकेंगे। तो आज की जो हमारी वीडियो है उसमें विज्ञान के सवालों पर हम बात करेंगे। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और आज का हमारा जो पहला सवाल है उसमें आपसे पूछा गया है कि परमाणु रिएक्टर का भारी जल है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए विआयनीकृत पानी, ऑप्शन बी ऑक्सीजन के भारी आइसोटोप का एक ऑक्साइड, ऑप्शन सी बर्फ और पानी बर्फ और पानी का मिश्रण, ऑप्शन डी हाइड्रोजन के भारी आइसोटोप का एक ऑक्साइड। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन डी। ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब है, यानी कि जो भारी जल होता है, हैवी वाटर होता है, उसको आप क्या कह सकते हैं कि ये ऑक्सीजन के भारी आइसोटोप, सॉरी हाइड्रोजन के भारी आइसोटोप का एक ऑक्साइड होता है। चलिए इसको अगर विस्तार से आप समझने की कोशिश करें, सबसे पहले आपको यहाँ पर हैवी वाटर को समझना होगा। पानी के बारे में आप जानते हैं कि पानी का फॉर्मूला क्या होता है, एच टू ओ। अब हैवी वाटर क्या होता है कि बेसिकली आपका हैवी वाटर में, हैवी वाटर आप इसको कह सकते हैं, तो हैवी वाटर बेसिकली एक तरह का केमिकल कंपाउंड होता है जिस कंपाउंड में बेसिकली आपका हाइड्रोजन का एक भारी आइसोटोप इस्तेमाल किया जाता है, जिस भारी आइसोटोप का नाम होता है ड्यूटेरियम। तो ड्यूटेरियम अगर आप देखेंगे, ड्यूटेरियम का जो, जो ड्यूटेरियम को जो लिखा जाता है वो लिखा जाता है टू एच के नाम से, या फिर आप इसे डी टू के नाम, डी के नाम से भी लिख सकते हैं। तो ये बेसिकली आपका डी टू के नाम से भी लिख सकते हैं आप इसको। तो ये आपका क्या हुआ, इसको आप ड्यूटेरियम कहते हैं। ये क्या होता है, हाइड्रोजन का एक भारी आइसोटोप होता है। तो इस तरह से आपका जो हैवी वाटर है उसको लिखने का फॉर्मूला होता है आपका, या तो आप इसको टू एच टू ओ की तरह लिख सकते हैं या फिर आप इसको डी टू ओ की तरह लिख सकते हैं। तो ये आपका भारी जो पानी होता है उसका फॉर्मूला होता है। अब भारी पानी बेसिकली हमने देखा कि ये ड्यूटेरियम से बना होता है और इसमें भारी आइसोटोप का इस्तेमाल होता है। तो अब ये जो आपका पानी है, इस पानी का उपयोग प्राथमिक शीतलक के रूप में भी किया जाता है कि इसके रूप में विखंडन प्रक्रिया के दौरान जो ऊर्जा उत्पन्न होती है, जो गर्मी उत्पन्न होती है, उसको द्वितीयक शीतलक यानी कि बेसिकली आपका जो हल्का पानी होता है वहां तक ले जाने के लिए किया जाता है। इसके बाद जो आपका हल्का पानी है वो भारी पानी से जो उष्मा मौजूद है भारी पानी में उसको अपने अंदर ग्रहण कर लेता है और इसके बाद भाप जो है वो टरबाइन चलाने के लिए उचित दबाव पर जो है भाप उत्पन्न होती है और इस तरह आपका बिजली का उत्पादन, इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन किया जाता है। तो यहाँ पर आपका जवाब जो डी है, विकल्प डी बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। बढ़ते हैं आगे, अपने अगले सवाल को देखें तो एक तरफ आपको जो है कुछ तत्वों की, कुछ एलिमेंट्स की सूची दी गई है, दूसरी तरफ सूची दो में आपको उनकी एप्लीकेशन दी गई है।
अब यहाँ पर एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले सूची एक में आप देखें तो आपको पहले नंबर पर मिलेगा यूरेनियम का, यूरेनियम का आइसोटोप, दूसरे ऑप्शन बी में आपको मिलेगा कोबाल्ट का आइसोटोप, ऑप्शन सी में आपको मिलेगा आयोडीन का आइसोटोप, ऑप्शन डी में आपको मिलेगा रेडियम का आइसोटोप। वहीं दूसरी तरफ सूची में अगर आप देखें तो आपको पहले नंबर पर मिलेगा कैंसर का उपचार, दूसरे नंबर पर मिलेगा घेंघा रोग का उपचार, तीसरे नंबर पर आपको मिलेगा द्वितीय कैंसर का उपचार और चौथे नंबर पर आपको मिलेगा परमाणु ईंधन। अब हमें यह बताना है कि इनका सही मैच क्या होने वाला है। तो अगर आप कूट को देखेंगे तो कूट के आधार पर आप आसानी से जो है समझ सकते हैं कि इस आपको किस तरह से जवाब देना है। अब इसके सही जवाब की अगर आप बात करें कि इसका सही जवाब क्या होगा, तो इसका सही जवाब है आपका ऑप्शन सी, यानी कि यहाँ पर आपका जो ये, ये हमारे पास ए विकल्प जो है वो मैच होगा आपका चौथे से, यानी कि यूरेनियम का जो आइसोटोप है उसकी एप्लीकेशन, उसका यूज होता है परमाणु ईंधन के रूप में। कोबाल्ट का जो आइसोटोप है उसका इस्तेमाल किया जाता है कैंसर के उपचार में। आयोडीन का जो आइसोटोप है उसको घेंघा रोग के उपचार में इस्तेमाल किया जाता है और रेडियम का जो आइसोटोप है उसको द्वितीयक कैंसर के उपचार में इस्तेमाल किया जाता है। तो ये हमने बेसिकली सवाल को देखा। अब एक एक करके इनके, इन तमाम चीज़ों के बारे में बात कर लें अगर आप, तो आपका जो यूरो-, यूरेनियम का आइसोटोप है जिस पर हमने पहले भी बात की, तो यूरेनियम परमाणु रिएक्टरों के लिए प्रमुख ईंधन के तौर पर काम करता है और परमाणु हथियारों के लिए भी एक रॉ मटेरियल की तरह काम करता है। तो अगर आपसे सवाल आता है कि परमाणु रिएक्टर में किसका इस्तेमाल होता है, तो उसमें यूरेनियम का इस्तेमाल होता है। परमाणु रिएक्टर में आप यूरेनियम यूज़ करते हैं और इस यूरेनियम के साथ, यूरेनियम के अलावा परमाणु हथियारों में भी यूरेनियम का इस्तेमाल होता है। यूरेनियम के समस्थानिक रेडियोधर्मी होते हैं, यानी कि इसके जो आइसोटोप हैं वो रेडियो एक्टिव होते हैं और प्राकृतिक रूप में यूरेनियम तीन आइसोटोप में पाया जाता है, यूरेनियम 238, यूरेनियम 235, यूरेनियम 234। अब इसमें से यूरेनियम 235 जो है ये सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका इस्तेमाल आपका रिएक्टर्स में भी किया जाता है और अगर आप इसको ज़्यादा एनरिच करते हैं, ज़्यादा बेहतर बनाते हैं, तो आप इसको परमाणु हथियारों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगला है हमारा कोबोल्ट का आइसोटोप। तो कोबोल्ट का जो है, कोबोल्ट 60 जो होता है, कोबोल्ट का आइसोटोप, आइसोटोप नंबर 60, ये एक रेडियोधर्मी आइसोटोप है, यानी कि रेडियो एक्टिव होता है और ये गामा किरणों का एक महत्वपूर्ण स्रोत भी माना जाता है, जिसकी वजह से इसका इस्तेमाल आप जो है कैंसर के उपचार में और रेडियोथेरेपी के लिए भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आयोडीन के आइसोटोप की अगर आप बात करें तो आयोडीन के रेडियोधर्मी आइसोटोप का उपयोग बेसिकली दवा में थायराइड ग्रंथि के कामकाज की निगरानी करने, घेंघा और थायराइड कैंसर के इलाज के लिए किया जाता है। इसके अलावा इसकी अर्धायु यानी हाफ लाइफ जो है वो आठ दिनों की होती है और इसी वजह से ये आपका जो ये आपका जो है आइसोटोप जो है वो मस्तिष्क और यकृत के ट्यूमर का पता लगाने में भी मदद करता है। चलिए बढ़ते हैं आगे। इसके अलावा रेडियो रेडियम के आइसोटोप की अगर आप बात करें तो रेडियम का आइसोटोप जो है इसका उपयोग आप पारंपरिक रूप से गर्भ गर्भ, गर्भाशय ग्रीवा के कैंसर या फिर किसी माध्यमिक कैंसर के उपचार में कर सकते हैं। किसका उपयोग? रेडियम के आइसोटोप का उपयोग। इसका जो सबसे ज़्यादा उपयोग अनुप्रयोग होता है, इसकी जो सबसे बड़ी एप्लीकेशन है वो इसकी अर्धायु, वो इस वजह से होता है क्योंकि इसकी जो अर्धायु है वो लगभग 1620 वर्ष के आसपास होती है। तो इसीलिए ये चिकित्सा के लिए एक बहुत ही ज़्यादा स्टेबल और बहुत ज़्यादा सस्टेनेबल एलिमेंट माना जाता है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अपने अगले सवाल पे। तो हमारा अगला सवाल है आपसे कि निम्नलिखित रेडियोधर्मी पदार्थों में से किसकी अर्धायु अधिकतम होती है? हमारे ऑप्शन है आपके सामने, ऑप्शन ए है कार्बन 14, ऑप्शन बी है प्लूटोनियम 239, ऑप्शन सी है रेडियम two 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 six, option D है यूरेनियम 238। तो इसका जो सही जवाब होगा वो है आपका ऑप्शन डी। ऑप्शन डी यानी कि यूरेनियम 238 की जो हाफ लाइफ है वो आपकी सबसे ज़्यादा होती है। सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि हाफ लाइफ क्या होती है। तो हाफ लाइफ बेसिकली, या फिर आप इसको अर्धायु भी कह सकते हैं, ये बेसिकली किसी एलिमेंट में जो परमाणु मौजूद हैं, एटम मौजूद हैं, उसमें से आधे एटम्स को ख़त्म होने में कितना समय लगता है, हाफ लाइफ उस समय को दर्शाता है। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि कोई आपका एलिमेंट है जिसमें 100 परमाणु मौजूद हैं, 100 परमाणु आपके देखने को मिलेंगे। तो अब ये जो 100 परमाणु हैं इसमें से 50 परमाणुओं को ख़त्म होने में जितना समय लगेगा उस समय को आप क्या कहेंगे, हाफ लाइफ कहेंगे। अब इसमें से जो सबसे ज़्यादा हाफ लाइफ होती है वो यूरेनियम 238 की होती है। यूरेनियम 238 की हाफ लाइफ की अगर आप बात करें तो इसकी हाफ लाइफ तकरीबन 4.5 अरब वर्ष के आसपास होती है, बहुत ज़्यादा हाफ लाइफ ही मानी जाती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसके, इस पदार्थ के जो आधे परमाणु हैं उनको समाप्त होने में, उनका क्षय होने में 4.5 अरब वर्ष लगने वाले हैं। इसके अलावा रेडियम 226 की अगर आप बात करें तो इसकी हाफ लाइफ 1600 वर्षों की होती है। प्लूटोनियम 239 की अगर आप बात करें तो इसकी हाफ लाइफ चौबीस हज़ार सौ वर्षों की होती है। और कार्बन 14 की हाफ लाइफ की अगर आप बात करें तो इसकी हाफ लाइफ पाँच हज़ार तीन सौ सात सौ तीस के आसपास होती है। और यूरेनियम, तो इस तरह से आपका यूरेनियम 238 जो है उसकी हाफ लाइफ आपको सबसे ज़्यादा नज़र आ जाएगी। तो इस तरह से आपका विकल्प डी यहाँ पर सही जवाब हो जाता है। बढ़ते हैं आगे, अगले सवाल को अगर आप देखें तो परमाणु रिएक्टरों में परमाणु विखंडन अभिक्रिया के माध्यम से निरंतर परमाणु श्रृंखला यानी कि परमाणु चेन प्रतिक्रिया के लिए मंदक के रूप में आ, कार्बन या ग्रेफाइट छड़ों का उपयोग किया जाता है। इस प्रक्रिया में क्या होता है? हमारे ऑप्शन हैं, ऑप्शन ए न्यूट्रॉन तीव्र गति से बनते हैं, ऑप्शन बी प्रोटॉन तीव्र गति से बनते हैं, ऑप्शन सी न्यूट्रॉन धीमी गति से बनते हैं, ऑप्शन डी प्रोटॉन की गति को धीमा कर दिया जाता है। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन डी, यानी कि इस प्रक्रिया में क्या होता है, न्यूट्रॉन की गति को धीमा कर दिया जाता है किसके माध्यम से? तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन सी, यानी कि यहाँ पर न्यूट्रॉन की गति को धीमा कर दिया जाता है। अब इसके बारे में विस्तार से बात करते हैं। तो जब आप एक परमाणु रिएक्टर की बात करते हैं तो परमाणु रिएक्टर में आपको चेन इवेंट, चेन, अ, जो है रिएक्शन देखने को मिलता है, श्रृंखला प्रतिक्रिया देखने को मिलती है। तो इस प्रतिक्रिया के दौरान जो है इसको नियंत्रित करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ताकि अगर आप इस चेन रिएक्शन को नियंत्रित नहीं करेंगे तो फिर आप जो है परमाणु रिएक्टर से एनर्जी प्राप्त नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये फिर उधर उधर बिखरने लगेगी। तो आपको उसे नियंत्रित करना होता है। जैसे अगर आप देखेंगे तो यूरेनियम का जो आइसोटोप है उसके विखंडन से उत्पन्न न्यूट्रॉन की जो औसत एनर्जी होती है वो टू एम ई वी के आसपास होती है। तो अगर आप न्यूट्रॉन को धीमा नहीं करेंगे तो ये रिएक्टर से क्या होगा, बाहर निकल जाएगा और आप कभी भी एनर्जी प्राप्त नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे में एनर्जी प्राप्त करने के लिए रिएक्टरों में तीव्र न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन को धीमा करने के लिए विखंडकीय नाभिकीय के साथ साथ मंदक के रूप में हल्के नाभिकीय का भी इस्तेमाल किया जाता है, जिससे क्या होता है, आपके जो न्यूट्रॉन हैं वो धीमे हो जाते हैं और फिर उन्हें आसानी से नियंत्रित किया जा सकता है। अब जो चीज़ें मंदक के रूप में उपयोग की जा सकती हैं उसमें आप जो है जल को शामिल कर सकते हैं, भारी जल को जिसकी हमने पहली खबर में बात की थी, डी टू ओ उसको शामिल कर सकते हैं, ग्रेफाइट को शामिल कर सकते हैं, कार्बन को शामिल कर सकते हैं। तो इस तरह से ऑप्शन सी यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाता है। अगले सवाल को आप देखें, अगले सवाल में आपसे पूछा गया है कि सोडा एसिड प्रकार के अग्निशामक यंत्र की रासायनिक संरचना क्या है। हमारे ऑप्शन है option A sodium hydrogen carbonate और सल्फ्यूरिक अम्ल का विलयन, ऑप्शन बी सोडियम कार्बोनेट और सल्फ्यूरिक अम्ल का विलयन, ऑप्शन सी कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फ्यूरिक अम्ल का विलयन, ऑप्शन डी सोडियम क्लोराइड और सल्फ्यूरिक अम्ल का विलयन। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन ए, यानी कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और सल्फ्यूरिक अम्ल का विलयन। तो अगर आप बात करते हैं सोडा एसिड अग्निशामक यंत्रों की, तो इनमें आपको सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और सोडियम, अ, बाइकार्बोनेट और सल्फ्यूरिक अम्ल का, का विलयन जो है देखने को मिल जाएगा। सल्फ्यूरिक अम्ल सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के विलयन के साथ प्रतिक्रिया करता है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्पन्न करता है। और ये जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है ये एक गैर दहनशील गैस है जो कि दहन को रोकती है और ये वायु में भारी मात्रा में होती है। और इसीलिए अगर वायु में ऑक्सीजन की आपूर्ति कम हो जाए, आपने खुद देखा होगा कि अगर मान लीजिए आप कोई दिया जलाते हैं और दिए को अगर आप ढक देंगे तो कुछ समय बाद उस दिए की जो दिए की जो रोशनी है वो समाप्त हो जाएगी, यानी दिया जलना बंद हो जाएगा। क्योंकि क्या होता है, वहाँ पर ऑक्सीजन की जो सप्लाई है वो कम हो जाती है और कार्बन डाइऑक्साइड वहाँ पर बढ़ जाता है। इस वजह से आपकी जो आग है वो बुझ जाती है। तो ये आपका ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब हो जाता है। चलिए आगे अगर आप देखें, अगला सवाल हमारा सवाल है कि एयरबैग एक गैसीय उत्पाद के प्रभाव से उत्पन्न रासायनिक प्रतिक्रिया के सिद्धांत पर काम करते हैं जो अचानक मात्रा में परिवर्तन का कारण बनता है। इसी निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक रूपांतरण इसके लिए जिम्मेदार है? हमारे ऑप्शन है option A sodium azide nitrogen gas में, ऑप्शन बी ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को गैसीय कार्बन डाइऑक्साइड में रूपांतरित करना, ऑप्शन सी कार्बन डाइऑक्साइड को कार्बन मोनोडाइऑक्साइड में रूपांतरित करना, ऑप्शन डी गैसीय कार्बन डाइऑक्साइड का अचानक कार्बन मोनोडाइऑक्साइड में रूपांतरण।
तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका option A, sodium azide nitrogen gas में। तो इस पर अगर विस्तार से आप बात करें तो एयरबैग किसी संपीड़ित गैस स्रोत से नहीं बल्कि किसी रासायनिक प्रतिक्रिया के उत्पादों से फुलाए जाते हैं, यानी कि यहाँ पर आपको क्या है, एक केमिकल प्रोसेस देखने को मिलेगा। एयरबैग में प्रतिक्रिया के केंद्र में आपको जो रसायन मिलेगा उस रसायन का नाम होता है सोडियम एजाइड, जिसे आप जो है, जिसको आप फॉर्मूला देते हैं N A N three, N A N three भी आप कह सकते हैं। तो एक मुट्ठी यानी कि तकरीबन 130 ग्राम सोडियम एजाइड जो है वो 67 लीटर नाइट्रोजन गैस उत्पन्न कर सकता है, जो कि मानक एयरबैग को फुलाने के लिए पर्याप्त है। तो इस तरह से आपका ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब हो जाता है। चलिए अगले अगले सवाल को अगर आप देखें तो हमारा अगला सवाल है कि गहरे समुद्र में गोताखोरों को सांस लेने में मदद करने के लिए वे मिश्रित ऑक्सीजन के सिलेंडर ले जाते हैं, तो उसमें कौन सी गैस का मिश्रण होता है? हमारे ऑप्शन है option A chlorine, option B helium, option C nitrogen या फिर ऑप्शन डी ओजोन। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन बी, उसमें आपको हीलियम का जो है मिश्रण देखने को मिल जाएगा। इसके बारे में विस्तार से अगर आप बात करें तो गहरे समुद्र में अगर आप देखेंगे तो जो गोताखोर होते हैं वो गोता लगाते समय सांस लेने के लिए गैस सिलेंडर अपने साथ लेकर के जाते हैं। अब ये जो गैस सिलेंडर होता है ये कई गैसों का मिश्रण होता है। गैसों का उपयोग जो है वायुमंडल की तुलना में समुद्र के नीचे दबाव के अंतर को ध्यान में रखते हुए किया जाता है। अब वायु जो है हमारी वर्तमान समय में अगर आप अपने वायुमंडल में देखेंगे तो वहाँ पर आपको 21% ऑक्सीजन, 78% नाइट्रोजन और 1% अन्य उत्कृष्ट गैसों का मिश्रण देखने को मिल जाएगा। लेकिन जब आप जल के अंदर जाते हैं, जल के अंदर उच्च दबाव के कारण जो आपका नाइट्रोजन है वो संवेदनाहारी प्रभावी पैदा कर सक प्रभाव पैदा कर सकता है और इससे बेसिकली जो है अगर, अगर आप जो नाइट्रोजन है उसका उपयोग समुद्र के भीतर केवल 130 फीट तक ही कर सकते हैं। इसके बाद क्या है, इसके नकारात्मक प्रभाव आपको, नाइट्रोजन के नकारात्मक प्रभाव आपको देखने को मिल जाते हैं। तो ऐसे में जो स्कूबा ड्राइवर्स होते स्कूबा डाइवर्स होते हैं जो कि 130 फीट से भी नीचे जाते हैं, उनकी ओर से टैंक में हीलियम का इस्तेमाल किया जाता है जो कि बेसिकली उनको सुरक्षित रखता है। तो इस तरह से आपका ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब हो जाता है। बढ़ते हैं आगे, अगले सवाल को अगर आप देखें, हमारा अगला सवाल है कि नाइट विजन उपकरणों में शामिल नहीं है। हमारे ऑप्शन है option A telescope, option B binocular, option C x ray या फिर ऑप्शन डी इमेज पैच या फिर option D infrared image converter tube. तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, यानी कि आपका नाइट विजन का उदाहरण एक्सरे नहीं है, बाकी तीनों यहाँ पर आपके सही जवाब हो जाते हैं। नाइट विजन बेसिकली ऐसे उपकरण होते हैं जो बहुत कम प्रकाश की उपस्थिति में भी या उपस्थिति में भी आपको देखने या इमेजिंग करने में सक्षम बनाते हैं। तो सर्वोत्तम नाइट विजन जो तस्वीरें आती हैं वो आती हैं इमेज इंटेंसिफायर से, या फिर जिसे आप कन्वर्टर ट्यूब भी कह सकते हैं। तो नाइट विजन उपकरणों को विभिन्न रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे कुछ को हाथ में पकड़ने जाने वाली बाइनोकुलर या मोनोकुलर के रूप में प्रदान किया जाता है। साधारण दूरबीन और मोनोकुलर की तुलना में ये थोड़े से भारी होते हैं क्योंकि इनको बैटरी के माध्यम से संचालित किया जाता है।
इसके अलावा कुछ उपकरणों और हथियारों पर भी उनको लगाया जाता है। उदाहरण के लिए राइफल को लगा, राइफल पर जो है ये नाइट विजन उपकरण लगाए जा सकते हैं और ये आमतौर पर दूर की वस्तुओं को ढंग से देखने के लिए टेली टेलीस्कोप से सुसज्जित किए जाते हैं। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी जो है वो सही जवाब हो जाता है। चलिए बढ़ते हैं आगे। अंत में अपने एक अभ्यास प्रश्न को आप देखें तो आपसे अभ्यास प्रश्न पूछा गया है कि हवाई जहाज़ों के टायर सुचालक रबर के क्यों बने होते हैं। हमारे ऑप्शन हैं, हमारे कथन हैं, ताकि उड़ान के दौरान विमान पर जमा हुआ आवेश वायु से रगड़कर लैंडिंग पर आसानी से भूमि में स्थानांतरित हो सके। ऑप्शन बी है, कथन बी है, ताकि उड़ान के दौरान विमान में विभिन्न इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के संचालन के कारण जमा हुए आवेश को लैंडिंग पर आसानी से भूमि में ट्रांसफ़र किया जा सके। अब नीचे दी गई कूट का उपयोग करके हमें सही उत्तर का चुनाव करना है। हमारे कूट हैं ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, या फिर ऑप्शन डी ना तो एक और ना ही दो। तो उसका जो सही जवाब है वो जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में हमने जितनी भी खबरों पर चर्चा की है, जितनी भी अवधारणाओं पर हमने बात की है, वो आपको समझ में आए होंगे। और अगर आपके प्रश्न पत्र में इसको लेकर के कोई भी सवाल आता है तो उस सवाल को सॉल्व करने में आपको किसी भी तरह की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। चलिए इसी नोट के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं और जो हमारा अभ्यास प्रश्न है उसका जवाब देना आप बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।